Hi everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे famous option trader PR Sundar के बारे में, जिनके ऊपर SEBI ने एक साल के लिए trading का बैन लगा दिया है, यानी कि एक साल तक ये trading नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा जो SEBI के साथ इनका मामला चल रहा था उसको Settle करने के लिए इनको लगभग ₹46.8 लाख रुपीस SEBI को पे करने पड़ेंगे। और इसके अलावा इनको जो अपने Clients हैं उनको इलीगल तरीके से जो इन्होंने एडवाइजरी सर्विसेज प्रोवाइड की हैं उसके लिए 6 करोड़ रुपए से ज्यादा लौटाना पड़ेगा। तो आज के वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि भाई क्या P R Sundar एक फ्रॉड है और आने वाले टाइम में इनका जो फेमस यूट्यूब चैनल है उसका क्या होगा। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि भाई ये P R Sundar आखिरकार हैं कौन, I am sure कि अगर आप स्टॉक मार्केट में रेगुलर होंगे तो आप इनको जानते होंगे। ये एक पुराने mathematics के प्रोफेसर थे जो कि 2005 में सिंगापुर से जॉब छोड़ करके भारत आए थे और इन्होंने Option trading की शुरुआत करी थी और पिछले कई सालों में ये भारत के टॉप Option trader बनकर के उभरे हैं। इनकी जो कैपिटल है अब लगभग 50 करोड़ रुपए से ज्यादा की हो चुकी है और पिछले साल इन्होंने trading और जो दूसरे इनके ventures हैं यानी कि training, advisory services, YouTube income, इन सब से लगभग 20 करोड़ रुपए से ज्यादा पिछले साल कमाया है। अगर आप इनके ट्विटर अकाउंट पे जाएंगे तो इनके 5 लाख से ज्यादा फॉलोअर्स हैं। जो लेटेस्ट स्क्रीनशॉट है उसके हिसाब से लगभग पांच लाख तेईस हजार, चौबीस हजार के आसपास इनके फॉलोअर्स हैं और ये भारत के मोस्ट फेमस Option trader की तरह जाने जाते हैं। इनका एक यूट्यूब चैनल भी है जिसमें कि 10 लाख से ज्यादा इनके सब्सक्राइबर हैं। तो सबसे पहले अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो आपको पता होगा कि SEBI एक जांच कर रहा था P R Sundar और इनकी कंपनी जो Mansun Consulting है उनके ऊपर। इस मामले को इन्होंने SEBI के साथ Settle कर लिया है। तो P R Sundar, इनकी जो कंपनी है Mansun Consulting और इनकी जो co-promoter है यानी कि इनकी वाइफ Mangayarkarasi जो Sundar हैं, उन्होंने market regulator के साथ जो इनके साथ केस चल रहा था उसको Settle कर लिया है, क्योंकि इनके ऊपर कंप्लेंट की गई थी कि ये अपने Clients को investment advisory services provide कर रहे हैं और भारत में अगर आपको investment advisory services provide करनी होती हैं तो आपको SEBI के साथ अपने आप को रजिस्टर्ड कराना होता है, लेकिन इन्होंने रिक्विजिट जो रजिस्ट्रेशन है वो प्राप्त नहीं किया हुआ था, फिर भी ये investment advisory services चला रहे थे, जिसके चक्कर में SEBI इनके ऊपर जांच कर रहा था और उसको इन्होंने SEBI के साथ Settle कर लिया है। तो इस सेटलमेंट के बाद जो ऑर्डर आया है SEBI का, उसके हिसाब से जो ये ऑर्डर है 25 मई को आया है, उसके हिसाब से जो ये तीनों एंटिटी है यानी कि P R Sundar इंडिविजुअली, इनकी वाइफ और मानसून जो कंसल्टिंग इनकी कंपनी है, ये तीनों एक साल तक जो सेटलमेंट ऑर्डर है यानी कि 25 मई के बाद से लेकर के एक साल तक ना तो कोई जो सिक्योरिटीज है उसमें बाइंग, सेलिंग या कोई और डील कर पाएंगे। इसके अलावा इनको SEBI को ये जो केस है उसको Settle करने के लिए पेमेंट करनी पड़ेगी और इसके अलावा इनको 6 करोड़ रुपए से ज्यादा डिसगॉर्जमेंट जो पेमेंट है, यानी कि इन्होंने जो क्लाइंट से इलीगल तरीके से पैसा लिया एडवाइस एडवाइजरी सर्विसेज के लिए, उसको इंटरेस्ट के साथ चुकाना पड़ेगा। तो जो ये ऑर्डर आया है उसमें जो सेटलमेंट का अमाउंट है वो तीनों एंटिटी को इंडिविजुअली पंद्रह लाख साठ हजार रुपए पे करने पड़ेंगे, यानी कि तीनों को टोटल करें तो छियालीस लाख अस्सी हजार रुपए का अमाउंट पे करना पड़ेगा। इसके अलावा जो इलीगल तरीके से जो इन्होंने एडवाइजरी सर्विसेज से कमाया है उसका जो अमाउंट है वो लगभग साढ़े चार करोड़ के आसपास है, लेकिन उसमें एक जून 2020 से लेकर के जो फरवरी 2023 जो फाइनल सेटलमेंट की टर्म्स अग्री हुई हैं तब तक 12% का इंटरेस्ट मिला करके लगभग छह करोड़ सात लाख उनहत्तर हजार आठ सौ तिरसठ रुपए इनको अपने क्लाइंट को वापस करना पड़ेगा। और अब अगर बात की जाए कि भाई आखिरकार ये सारा मामला क्या है, तो SEBI के जो ऑर्डर आया है 25 मई को उसमें लिखा हुआ है कि SEBI को दो रेफरेंसेस की टिप मिली थी जिसमें बताया गया था कि जो P R Sundar हैं वो बिना SEBI के रजिस्ट्रेशन के एडवाइजरी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं अपने Clients को। और जब उसकी जांच की गई तो पाया गया P R Sundar एक वेबसाइट रन कर रहे थे W W dot P R Sundar dot blogspot dot com के नाम से, जहां पे ये बहुत सारी एडवाइजरी सर्विसेज के पैकेजेस बेच रहे थे अपने Clients को। और इस एडवाइजरी सर्विसेज के नाम पे इन्होंने मानसून जो कंसल्टेंसी इनकी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है वहां पे पेमेंट भी रिसीव की गई, वहां पे आईसीआईसीआई बैंक का अकाउंट था जिसमें कि पेमेंट इनको रिसीव की गई है। और इस कंपनी के जो दो प्रमोटर हैं वो है P R Sundar और इनकी वाइफ, दोनों की 50-50% होल्डिंग है और ये 30 जून 2017 को इस कंपनी को इनकॉर्पोरेट किया गया था। तो market regulator को जब टिप ऑफ मिली कि भाई ये एडवाइजरी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं और उसके लिए इन्होंने अपने आप को रजिस्टर नहीं कराया हुआ, तो उसके बाद SEBI ने 17 मई 2022 को इन तीनों एंटिटी यानी कि P R Sundar, इनकी वाइफ और Mansun Consultancy को शो कॉज नोटिस जारी किया। और उसके बाद 8 नवंबर 2022 को भी बहुत सारी ऑब्जर्वेशन पत, पता की गई थी और उसके ऊपर शो कॉज नोटिस जारी किया गया था। और इस शो कॉज नोटिस में बताया गया था कि भाई जो इनका ब्लॉग वाली वेबसाइट है वहां पे 2013 के बाद से बहुत सारी एडवर्टीजमेंट पोस्ट हो रही है, साथ साथ में टेलीग्राम चैनल के द्वारा अपने जो पेमेंट चैनल के लिंक है वो प्रोवाइड कर रहे हैं और ये जो पैसा है वो Mansun Consultancy के बैंक अकाउंट में जा रहा है। तो ओवरऑल इन्होंने कितनी फीस कलेक्ट करी थी, तो इन्होंने रेजर पे के द्वारा चार करोड़ छत्तीस लाख और डायरेक्ट जो क्रेडिट है उसके द्वारा तेईस लाख पचास हजार रुपए कलेक्ट किए थे, यानी कि लगभग आप बोल सकते हैं चार करोड़ सत्तर लाख के आसपास, चार करोड़ साठ लाख के आसपास इन्होंने फीस कलेक्ट करी थी, जो कि अब इन्हें इंटरेस्ट के साथ छह करोड़ से ज्यादा अमाउंट वापस करना पड़ेगा।
तो ये मामला 2022 के बाद से चल रहा था। जून 2022 में तीनों ने रिस्पॉन्स भी दिया था, लेकिन जब शायद इनको लगा था कि भाई इन्वेस्टिगेशन इनके अगेंस्ट जा सकती है तो इन्होंने फाइनली जनवरी 18 2023 को सेटलमेंट के लिए SEBI को अप्रोच किया था और उसके बाद SEBI शायद नहीं माना था, तो इन्होंने रिवाइज जो सेटलमेंट टर्म्स थी वो 2 फरवरी 2023 को भेजी थी, जो कि करंट सेटलमेंट टर्म्स है, जिसके अंतर्गत ये मामले का फाइनल ऑर्डर जारी किया गया है SEBI के द्वारा। और अब अगर बात की जाए कि भाई P R Sundar का इस मामले पे क्या रिएक्शन है और क्या ये फ्रॉड है, तो फ्रॉड मैं डेफिनेटली इनको नहीं बोलूंगा, क्योंकि बहुत सारे लोग आप देखेंगे खास करके कोविड के बाद जब स्टॉक मार्केट में बूम आया था तो बहुत सारे लोग अपने यूट्यूब, टेलीग्राम चैनल वगैरह के माध्यम से एडवाइजरी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं और उसके लिए चार्ज भी कर रहे हैं। तो शायद ये एक बड़ी मछली थे तो इसलिए ये फंस गए, तो फ्रॉड नहीं थे। हालांकि इन्होंने प्रॉपर जो तरीका होता है एडवाइजरी सर्विसेज प्रोवाइड करने का, जैसे कि SEBI के साथ अपने आप को रजिस्टर्ड कराना होता है फिर आप प्रोवाइड कर सकते हैं, वो फॉलो नहीं किया, जिसकी वजह से इनको ये सारा अमाउंट और जो भी इनके ऊपर पेनल्टी लग रही है। बट अदरवाइज मैं इनको फ्रॉड डेफिनेटली नहीं बोलूंगा। अगर आप इनके यूट्यूब Channel को फॉलो करते हैं तो वहाँ पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी भी देते हैं और साथ-साथ में प्रॉपर ट्रेनिंग भी रन करते हैं। वो आप बोल सकते हैं कि आपको पसंद आई नहीं आई या वो वर्थ फॉर मनी है नहीं है, बट ये फ्रॉड नहीं है, इन्होंने सिर्फ प्रोसीजर को फॉलो नहीं किया है। और अगर इनके रिएक्शन की बात की जाए तो ये थोड़ा सा फनी वे में ही अभी रिएक्ट कर रहे हैं। पहले तो इन्होंने बोला कि भाई जो लोग इनके ऊपर विश्वास करते हैं उनको इस ऑर्डर के बारे में कुछ एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, और जो इनके ऊपर विश्वास नहीं करते उनको ये जितना मर्जी एक्सप्लेन करते रहे वो इनको गलत ही मानेंगे, तो इसलिए अभी ये साइलेंस रखेंगे। और एक साल तक जो इनके ऊपर बैन लगाया गया उसके ऊपर इन्होंने मजाक में बोला है कि भाई 90% ऑफ द trader जो है वो पैसा स्टॉक मार्केट में लूज करते हैं और इसलिए अब ये एक साल तक ट्रेड नहीं करेंगे। तो इन ए वे ये बोल रहे हैं कि शायद ये पैसा लूज नहीं करेंगे। और इसके अलावा इनकी जो ट्रेनिंग्स वगैरह हैं वो चलती रहेंगी, क्योंकि मई 25 को ये ऑर्डर आया, मई 26 को फिर भी आप ये देख सकते हैं कि इनकी बेंगलोर में जो 24 और 25 जून को ट्रेनिंग है उसके लिए ये अपने ट्विटर वगैरह पे पोस्ट कर रहे हैं। तो इनकी ट्रेनिंग चलती रहेंगी ऑफ साइट ऑनलाइन दोनों, और साथ साथ में यूट्यूब पे भी ये प्री मार्केट पोस्ट मार्केट जो वीडियोस पब्लिश करते हैं वो भी ये बोल रहे हैं कि कंटिन्यू रहेंगे। सिर्फ ये ट्रेड नहीं कर पाएंगे अपने नाम से, अपनी वाइफ और कंपनी के नाम से, प्रोबेबली ये कुछ और रिलेटिव्स वगैरह के थ्रू मार्केट से कनेक्टेड रहेंगे। आ, लेकिन अदरवाइज इनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। थोड़ा बहुत इनको इम्पैक्ट पड़ा है, प्रोबेबली उसके लिए फ्यूचर में ये SEBI के साथ रजिस्टर्ड होके ही एडवाइजरी सर्विसेज प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपने कुछ नया जाना होगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.